तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक Compact fan जिसमें एडेड फीचर्स, वो भी एक ब्रांड का, वो कैसे यूजफुल होगा सिंगल पर्सन के लिए इस वीडियो में देखने वाले हैं। इस प्रोडक्ट को मैं पर्सनल यूज के लिए खरीदा था, आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। मैं हूँ संतोष कुमार, आप सभी को इस चैनल पे स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है, बेल आइकन है, उसे भी दबा दीजिए, ताकि मैं जब इस तरह के कंटेंट डालता हूँ तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए देखते हैं। अब इस बॉक्स के ऊपर एक नज़र डालते हैं तो यहाँ पे आप इसका ब्रांड नेम देख सकते हो, Bajaj लिखा गया है। यहाँ पे इस Fan का तस्वीर और यहाँ पे इसके कुछ खास फीचर्स मेंशन किया गया है, जैसे कि four hours battery backup, high speed USB charging, LED light, one year warranty, silent operation. और यहाँ पे इस Fan का मॉडल नंबर लिखा गया है P Y G M Y personal fan. अब इस बॉक्स के पीछे की तरफ भी देखते हैं तो यहाँ पे भी सेम वही चीज़ मेंशन किया गया है। बॉक्स के राइट साइड पर भी देखते हैं, बॉक्स के राइट साइड पर देखते हैं तो यहाँ पे इसके कुछ डिटेल्स दिया गया है, जैसे कि portable fan with light, उसके नीचे 2400 hundred M H lithium ion battery, on और off and charging indicator, उसके नीचे थ्री विंड मोड्स, उसके नीचे यहाँ पे पावर रेटिंग सेवन वाट्स, उसके नीचे फाइव वोल्ट डी सी, यहाँ पे एक क्यू आर कोड और यहाँ पे इस कंपनी का वेबसाइट, उसके नीचे इस Fan का मॉडल नंबर। अब इस बॉक्स के लेफ्ट साइड पर भी देखते हैं तो यहाँ पे इस Fan का मॉडल नंबर, उसके नीचे इसका एमआरपी मेंशन किया गया है, लेकिन मैंने इसको अमेजन पे one thousand five hundred ninety nine rupees में परचेज किया था। कभी कभी इसका जो प्राइस है वो अप एंड डाउन होते रहते हैं। यहाँ पे बॉक्स के कंटेंट्स, उसके नीचे कस्टमर केयर के डिटेल्स और यहाँ पे भी इस Fan का मॉडल नंबर दिया गया है। अब इस बॉक्स के नीचे की तरफ देखते हैं तो कुछ भी नहीं है, ऊपर की तरफ भी देखते हैं तो यहाँ पे आप इसका ब्रांड नेम देख सकते हो। अब इस बॉक्स को ओपन करके देखते हैं। इस table fan के साथ एक यूजर मैनुअल, एक वारंटी कार्ड और एक यूएसबी केबल दिया गया है। अब इस table fan को देखते हैं। इसका कलर है व्हाइट, ये Plastic मेक का है। इसका वजन लगभग 750 ग्राम से और बीच में देखिए सर्कुलर शेप सा दिया गया है, बॉर्डर जो है रेक्टेंगुलर शेप में दिया गया है। आप इसको Indoor Outdoor में यूज़ कर सकते हो, जैसे कि घर में, ऑफिस में, दुकान में, किसी भी वर्क स्टेशन पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये पर्सनल यूज़ का है। आप ट्रैवल करते हो ट्रेन में, बस में, कार में भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये पोर्टेबल भी है। अब इसके फ्रंट साइड पे देखते हैं तो यहाँ पे देखिए तीनों Blades दिया गया है, ये तीनों भी Plastic में के। इन ब्लेड का जो स्वीप साइज है वन हंड्रेड टेन एम एम। बीच में देखिए एक एलईडी लाइट दिया गया है। अब इस table fan का डायमेंशन चेक करके देखते हैं। अब इसका जो हाइट है उसको चेक करके देखते हैं। हाइट है इसका लगभग 32.5 सेंटीमीटर, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसका विड्थ भी चेक करके देखते हैं तो इसका जो टोटल विड्थ है ये लगभग 24.3 सेंटीमीटर है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसके नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे देखिए इसका ब्रांड नेम Bajaj लिखा गया है, उसके पास उसका लोगो, यहाँ पे कुछ कंट्रोल बटन्स दिया गया है। एक है एलईडी लाइट को on off करने का एक बटन, दूसरा है चार्जिंग स्टेटस इंडिकेटर, तीसरा है वर्किंग स्टेटस इंडिकेटर, चौथा जो है Fan को on off करने का एक बटन। अब इस Fan के लेफ्ट व्यू पे देखते हैं तो वो आपको कुछ इस तरह दिखाई देगी। अब इस Fan का जो राइट व्यू है उसको भी आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब इसका जो टॉप व्यू यहाँ पे आप देख सकते हो, टॉप व्यू आपको कुछ इस तरह दिखाई देगी। अब इसका बेस यानी कि बॉटम जो है वो आपको कुछ इस तरह दिखाई देगी। आप इसको किसी भी टेबल या फ्लैट सरफेस के ऊपर रख सकते हो। अब इस Fan की बैक साइड यानी कि पीछे की तरफ देखते हैं तो बैक साइड आपको कुछ इस तरह दिखाई देगी और यहाँ पे भी इसका ब्रांड नेम, इसका मॉडल नंबर, इसका पावर रेटिंग मेंशन किया गया है। और बॉटम पे देखते हैं तो यहाँ पे इसका पावर सोर्स दिया गया है, ये है charging port, micro USB port है और यहाँ पे देखिए फाइव वोल्ट इन लिखा गया है। तो इस Fan को हम कुछ देर के लिए साइड में रखते हैं। अब इस चार्जिंग केबल को देखते हैं। ये लगभग वन मीटर केबल की लेंथ है। इस केबल में एक तरफ देखते हैं तो ये यूएसबी टाइप ए पोर्ट है और दूसरे तरफ देखते हैं तो ये micro usb पोर्ट है। तो इस micro usb पोर्ट को यहाँ पे इस Fan के बॉटम पे जो micro usb पोर्ट दिया गया है वहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यह है टेस्ट वन। यहाँ पे पावर सप्लाई जो है मैं switch बोर्ड से लिया हूँ इस Fan के लिए, यानी कि एसी पावर सप्लाई। अब इस switch को on करते हैं। अब इस Fan में जो एलईडी बटन है उसको चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस एलईडी बटन को मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ, फर्स्ट प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो एलईडी ग्लो हो चुका है। ये है इसका हाई ब्राइटनेस। यहाँ पे मैं रूम का जो लाइट है उसको off कर चुका हूँ। यहाँ पे आप इसका ब्राइटनेस भी चेक कर सकते हो। अब इस एलईडी बटन को मैं सेकंड प्रेस करता हूँ, यानी कि सेकंड टाइम यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो देखिए ये dim हो चुका है। सेकंड प्रेस में ये dim होगा। अब मैं यहाँ पे थर्ड प्रेस करता हूँ, थर्ड टाइम यहाँ पे इसको प्रेस करता हूँ इस एलईडी बटन को, तो देखिए ये off हो चुका है। इस तरह आप इस एलईडी लाइट को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अब इस Fan का जो चार्जिंग इंडिकेटर देखिए रेड कलर में दिखाई दे रहा है, यानी कि ये Fan अभी चार्जिंग हो रहा है। रेड कलर का इंडिकेशन है Fan चार्जिंग हो रहा है। अगर ये Fan फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो ये जो रेड कलर है ऑटोमेटिकली ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ग्रीन कलर का इंडिकेशन है ये Fan फुली चार्ज हो चुका है। इस Fan switch में तीन मोड्स दिया गया है, लो, मीडियम, हाई। अगर मैं इस Fan switch को फर्स्ट प्रेस करता हूँ, फर्स्ट टाइम प्रेस करता हूँ तो देखिए ये जो Fan है Low speed में रन हो रहा है। जब ये Low speed में रन होगा तो यहाँ पे जो वर्किंग स्टेटस इंडिकेटर है ये डीप ब्लू कलर में आपको दिखाई देगा, यानी कि डीप ब्लू कलर का इंडिकेशन है Low speed. अब इस बटन को यहाँ पे मैं सेकंड प्रेस करता हूँ, यानी कि सेकंड टाइम यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो ये है Medium speed इस Fan का। जब ये Medium speed पे रन होगा तो यहाँ पे जो वर्किंग स्टेटस इंडिकेटर है आपको लाइट ग्रीन कलर में दिखाई देगा, यानी कि ये जो लाइट ग्रीन कलर का इंडिकेशन है Medium speed. अब यहाँ पे इस बटन को थर्ड टाइम यहाँ पे प्रेस करेंगे, थर्ड प्रेस करेंगे तो ये है इस Fan का High speed. जब ये High speed पे रन होगा तो यहाँ पे जो वर्किंग स्टेटस इंडिकेटर है आपको लाइट ब्लू कलर में दिखाई देगा, यानी कि लाइट ब्लू कलर का इंडिकेशन है High speed. अब यहाँ पे जो बटन है इस Fan बटन को हम फोर्थ टाइम प्रेस करेंगे, फोर्थ प्रेस करेंगे तो देखिए ये Fan off हो चुका है। अब इस Fan का air throw भी चेक करके देखते हैं। अब इसमें जो Fan switch है उसको on करके मैं इसको High speed में रख लेता हूं, क्योंकि यहाँ पे मैं छोटा सा air throw टेस्ट करने वाला हूं। एग्जाम्पल बेसिस एक पेपर को इस Fan के सामने रख रहा हूं, आप इसका जो air throw चेक कर सकते हो।
अब सेकंड एग्जांपल एक बबल सीट को इस Fan के सामने रख रहा हूँ। आप इसका air throw यहाँ पे चेक कर सकते हो। मैं यहाँ पे फील कर पा रहा हूँ इसका जो air flow है smooth है, silent है, नॉइज भी कम है इसका। वन पर्सन यानी कि सिंगल पर्सन के लिए ये मैनेजेबल भी है। कहा गया है कि इसका जो रोटेशन पर मिनट 1900 आरपीएम है। इस air throw का जो डायरेक्शन है उसको आप ऊपर नीचे अप और डाउन में एंगल सेट कर सकते हो। ऐसे ऊपर की तरफ आप इसको रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो और सेंटर में इस तरह भी रख सकते हो और नीचे की तरफ भी, बॉटम की तरफ भी आप इस तरह डायरेक्शन चेंज कर सकते हो। आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार अलग अलग एंगल पे आप इसको सेट कर सकते हो। अब हम यहाँ पे एक सेकंड टेस्ट करने वाले हैं। ये है पावर बैंक, ये एम आई का पावर बैंक है। तो इस पावर बैंक को इस Fan के साथ कनेक्ट करके चेक करके देखते हैं ये वर्क कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे एक एक करके चेक करके देखते हैं। पहले एलईडी लाइट वर्क कर रहा है कि नहीं वो देखते हैं। तो देखिए ये वर्क कर रहा है। अब Fan switch को भी चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वर्क कर रहा है। अब हम यहाँ पे थर्ड टेस्ट करने वाले हैं। इस केबल को मैं किसी भी पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट नहीं किया हूँ। अब इस केबल को हम यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए इस केबल को मैं यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर चुका हूँ। इसको हम साइड में रखते हैं। अब इस Fan को बैटरी मोड में, इसमें जो इंटरनल बैटरी rechargeable बैटरी है उस मोड में इसको ऑपरेट करके चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं इस लाइट को on करता हूँ तो देखिए ये वर्क कर रहा है। अब इस Fan बटन को भी मैं यहाँ पे switch on करता हूँ तो देखिए ये Low speed और ये है Medium speed और ये है High speed. बैटरी को फुल चार्ज करने के बाद आप इस तरह लाइट और Fan दोनों को ऑपरेट कर सकते हो बिना केबल के। तो दोस्तों अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो उसका बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो। Stay safe and stay healthy.